आक्षन क्या होती है? I'm sure आप जानते हो किसी भी चीज को जादा से जादा दाम में बेचने का तरीका For example, IPL IPL में हर प्लेयर का एक बेस प्राइस टेट होता है For example, 2 करोड रुपे अब इसके बाद हर प्लेयर की बिड्स लगनी चालू होती है और एंड में जिसने भी हाइस बिड्स लगाई है वो प्लेयर उसका हो जाता है But ये सिर्फ एक टाइब की आउक्षन है इसको बोलते हैं English Auction एक और टाइब की आउक्षन होती है जिसको बोलते है Dutch Style Auction अगर आपको सबसे कम दाम पे कुछ काम करवाना है तब आप ये Style यूज करते हो For example, Government Tenders सरकार को let's say 100 करोड का एक प्रोजेक्ट करवाना है जिसमें उनको roads establish करवानी है एक पर्टिक्लर सिटी में And applications invite की अब जितनी भी construction companies हैं वो इस टेंडर पर apply करेंगी और try करेंगी कि 100 करोड से कम की bid place करें बट उनको bid place करने का सिर्फ एक ही मौका मिलेगा और सरकार उस company को ये project देदेगी जिसने lowest bid लगाया है तो जहां English auctions में आप किसी भी चीज को जादा से जादा price में बेच सकते हो Dutch auctions में आप कोई भी काम कम से कम cost में करवा सकते हो